तो बताना चाहूंगी कि सभी ने कहा सरकार की बात कहीं मैं सरकार मुसल्मान हिसाई इस सब बातों में नहीं कहूंगी क्योंकि मेरे गुरू जी कहते हैं कि जब हिंदू सभाव हो तो हिंदू की ही बात की जाती है किसी और की बात करना हिंदू सभा के खिलाफ है तो मैं आप स करने के लिए जाए और अमरनाथ की यात्रा पे हिंदू से टैक्स लिया जाता है तो क्या हम गर्व से कहेंगे कि हम हिंदू किस तरह से कहेंगे हिंदू को आज अपने अधिकार के लिए लड़ना पड़ रहा है लोग सभा के चारों तरफ जाके घिराओ करना पड़ रहा है कि संप्रदाइक हिंसा भी लागू ना हो सरकार सी ये प्रातना है हिंदुओं को अपने देश के लिए लड़ाई करनी पड़िये अपनी भारत माता के लिए और वो संत उसके लिए लड़ रहे हैं मेरे भाईयों बैनों माताओं सबसे निवेदन करूंगी कि अगर ये संत समाज ये सर्ष्टती खत्र में आ गई तो एक ना एक दिन हम सभी खत्र में आ जाएंगे और इसको हमें बचाना है आकरी बात कहूंगी कि आधिया चलने लगी अब ज्वार को पैदा करो कंठ में करंदन नहीं हुंकार को पैदा करो फिर से सजने लगी कुर्छेत्री समय की भूम टी शेर की आवाज में ललकारना है क्योंकि इस भारत धेसे कुपर 12 को अतंक वाद को और राजबु नीटी को तो रहना है तो रहीम रस्कान बनके रहो और अग्जेब बाबर बने तो खाक में मिला देंगे तुम्हारी हरे खस्ती को इसलिए दोना हाथ उठाके मुट्टिया बांके सभी कहेंगे भारत माता की भारत माता की हिंदु रष्ट की हिंदू धर्म की संत स्वाज की जैजैश् आप सभी ने देड़े से सुना धन्यवाज जैश्यराम जैजैश्यराम